हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Villagers concept में। तो फ्रेंड्स, आज का जो सेशन लेके आए हैं, देखिए एक नए सेशन के साथ आए हैं और आज के सेशन में हम लोग देखने जा रहे हैं किरण पब्लिकेशन के तरफ से जो एक नया बुक लॉन्च किया गया है सामान्य अध्ययन का, जिसमें कि टोटल 6300 प्लस एमसीक्यू जो है इस बुक में दिया हुआ है और वो भी चैप्टर वाइज। ठीक है, तो आज से जो है हम लोग शुरू करेंगे इस बुक को। और इसमें फ्रेंड्स देखिए बिहार का जो जितना भी प्रीवियस एग्जाम हुआ है वो सारे क्वेश्चन जो है वहाँ से संकलित इस बुक में किया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स देखिए इसमें जो है जो स्टूडेंट्स बिहार टीचर की जो तैयारी कर रहे हैं उसके लिए खास करके Bihar SSC, बिहार दरोगा और बिहार सिपाही की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए जो है यह बुक काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाला, ठीक है। तो इसको जो हम लोग चैप्टर वाइज जो है कवर करेंगे। तो आज जो है देखिए हम लोग एक टॉपिक जो है यहाँ पे देखिए यह टॉपिक हो जाएगा आज का प्राचीन भारत का इतिहास, ठीक है। इसी से रिलेटेड जितना भी बिहार के प्रीवियस एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया वो सारे क्वेश्चन जो है हम लोग कवर करने जा रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो यहाँ पे फ्रेंड्स दिया हुआ है, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि जैन परंपरा के अनुसार कौन अंतिम से एक पूर्व तीर्थंकर माने जाते हैं। देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा पार्श्वनाथ, ठीक है। पार्श्वनाथ जो है क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। जैन धर्म के अनुसार चौबीसवें तथा अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी थे और इनसे यानी कि एक पहले जो है तेईसवें तीर्थंकर कौन थे, तो वह थे पार्श्वनाथ। तो ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से किस स्रोत के अनुसार यह कहा जाता है कि अशोक ने श्रीनगर शहर को बनाया था। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे कल्हण की राजतरंगिणी, ठीक है। कल्हण की राजतरंगिणी जो बुक है, ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री फ्रेंड्स। और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि दक्षिण भारत में जैन धर्म का प्रचार प्रसार हुआ था। दक्षिण भारत में जैन धर्म का प्रचार प्रसार हुआ था किसके द्वारा, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा भद्रबाहु के द्वारा, ठीक है, भद्रबाहु के द्वारा ऑप्शन नंबर चार होगा। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर फ्रेंड्स। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि गुप्त काल में सर्वोच्च न्यायिक प्राधिकार किसके पास था। सही आंसर हो जाएगा इसका देखिए ऑप्शन नंबर चार राजा के पास, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है इस क्वेश्चन में कि कृषि की शुरुआत संभवतः हुई थी। कृषि की शुरुआत संभवतः कब हुई थी, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सात हज़ार ईस्वा पूर्व के आसपास। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे देखिए कह रहे हैं इसमें कि निम्न में से किस समकालीन ब्राह्मणवादी विश्वास में विश्वास में बुद्ध ने पूर्ण आस्था व्यक्त की।
राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर चार, जीवन चक्र, ठीक है, जिसको कि वर्णाश्रम धर्म कहा जाता है। ऑप्शन नंबर चार जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। यहाँ पे कह रहा है फ्रेंड्स इसमें कि किस स्थान पर भगवान महावीर की मृत्यु हुई थी? देखिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर चार, पावापुरी में, ठीक है। कहाँ पे हुई थी? पावापुरी में। तो ऑप्शन नंबर चार जो है इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट हो जाएगा फ्रेंड्स। और देखिए क्वेश्चन नंबर एट जो यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि महावीर का जन्म 540 ईस्वी पूर्व में किस स्थान पर हुआ था? सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर एक, वैशाली में, ठीक है। महावीर का जन्म 540 ईस्वी पूर्व में कहाँ पे हुआ था? तो वैशाली में हुआ था। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलिए देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? सांची के स्तूप का निर्माण तो यह करवाया गया था अशोक के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दस। और देखिए कह रहा है इसमें कि कबीर किनके शिष्य थे? कबीर किनके शिष्य थे? सही आंसर हो जाएगा रामानंद के। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है इसमें कि पुरी में स्थित विश्व प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? सही आंसर है अनंत वर्मन ने। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो जाएगा। और इसमें कह रहा है कि डायनासोर विलुप्त हुए थे। डायनासोर विलुप्त हुए थे कब? सही आंसर है देखिए क्रेटेशियस युग में। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे देखिए कह रहा है इसमें कि ऋग्वेद में निम्नलिखित किस नदी का उल्लेख नहीं है? ऋग्वेद में निम्नलिखित किस नदी का उल्लेख नहीं है? तो देखिए इसमें रावी नदी का उल्लेख बिल्कुल भी नहीं है। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से अश्वमेघ यज्ञ का आयोजन किसने किया था? तो देखिए यह आयोजन किया था समुद्रगुप्त ने। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट देख लेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन फ्रेंड्स देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि वेन स्वांग ने भारत भ्रमण किया। वेन स्वांग ने भारत भ्रमण किया, सही आंसर है। देखिए दो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, हर्ष के शासनकाल में बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है फ्रेंड्स कि राजस्थान में स्थित पर्वतीय स्थल माउंट आबू प्रसिद्ध है किसके लिए? तो देखिए यह प्रसिद्ध है जैन मंदिर के लिए भी, ठीक है, जैन मंदिर के लिए भी। ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट देख लेंगे यहाँ पे कह रहा है इसमें कि किस पाल शासक ने बौद्धों के लिए प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? राइट आंसर है इसका धर्मपाल ने, ठीक है, किसने किया था? धर्मपाल ने किया था। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि खजुराहो में मंदिरों का निर्माण किया गया। खजुराहो में मंदिरों का निर्माण किया गया किसके द्वारा? तो यह किया गया था बुंदेलखंड के चंदेलों के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, चालुक्य वंश के सबसे पहला शासक कौन था? चालुक्य वंश के सबसे पहला शासक तो देखिए वह था पुलकेशिन प्रथम। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? सांची का स्तूप तो देखिए यह बनवाया था अशोक ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है इसमें कि कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक किस सन में हुआ था? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा अठहत्तर एडी में हुआ था। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर है।
चलिए अब देख लीजिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। और देखिए इसमें कह रहा है कि बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है? बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है? सही हो जाएगा आचरण की शुद्धता व पवित्रता से। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है इस क्वेश्चन में सिंधु सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए सही हो जाएगा इसका लोग लोहे से परिचित थे, यह कथन जो है बिल्कुल असत्य है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स। कह रहा है इसमें कि नव नालंदा महाविहार किसके लिए विख्यात है? महाविहार किसके लिए विख्यात है? तो यह ह्वेन स्वांग स्मारक के लिए विख्यात है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि बोध गया में बोधि वृक्ष अपने वंश की इस पीढ़ी का है। बोध गया में बोधि वृक्ष अपने वंश की इस पीढ़ी का है, यानी कि किस पीढ़ी का है? तो देखिए यह चतुर्थ पीढ़ी का है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि ईसा पूर्व छठी शताब्दी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? तो यह व्यवस्था थी वैशाली में। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे। यहाँ पे कह रहा है इस क्वेश्चन में कि उड़ीसा का पुराना नाम क्या था? उड़ीसा का पुराना नाम सही हो जाएगा उत्कल। उड़ीसा का उड़ीसा का पुराना पुराना नाम क्या था? तो उत्कल था। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे कह रहा है कि बौद्ध मत का सबसे प्राचीन स्तूप कौन सा है? तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे सारनाथ। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे 29 नंबर। और इस क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग कहा जाता है। भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग कहा जाता है, सही आंसर है इसका गुप्त काल को। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है इसमें कि कोणार्क मंदिर के देवता है, कोणार्क मंदिर के देवता है, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर एक सूर्य, ठीक है। कोणार्क मंदिर के देवता कौन है? तो सूर्य। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन जो यहाँ पे दिया फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि भारत सरकार द्वारा प्रयोग में आने वाला शक संवत किसने प्रारंभ किया था? तो यह प्रारंभ किया था कनिष्क ने। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और यह कब प्रारंभ किया गया था? तो अठहत्तर ईस्वी में, ठीक है। कब किया गया था? अठहत्तर ईस्वी में प्रारंभ किया गया था, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत में कौन आया था? सही आंसर है इसका वेन स्वांग। कौन आया था? वेन स्वांग आया था। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री दिया हुआ फ्रेंड्स। देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? सही हो जाएगा देखिए अशोक का, ठीक है, अशोक का। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इस क्वेश्चन में कि प्रसिद्ध खजुराहो की गुफाएं स्थित है कहाँ पे? सही आंसर है मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में कौन सा एक अन्य तीनों के सम सामिक नहीं था? तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन मिलिंद, ठीक है, मिलिंद इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो देखिए यह वर्णन किया गया है अथर्ववेद में, ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है इसमें सारनाथ स्थित स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? तो यह करवाया गया था अशोक के द्वारा, ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि सर्वप्राचीन विधि ग्रंथ कौन है? सर्वप्राचीन विधि ग्रंथ, तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे मनु स्मृति, ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि गुप्त संवत कब प्रारंभ हुआ था? गुप्त संवत कब प्रारंभ हुआ था? तो यह हुआ था 319 ईस्वी में। कब हुआ था? 319 ईस्वी में जो है यह प्रारंभ हुआ था। और गुप्त संवत चलाने का श्रेय जो है चंद्रगुप्त प्रथम को जाता है, ये भी याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा चालीस फ्रेंड्स। और इसमें कह रहा है कि गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? गुप्त वंश का संस्थापक सही आंसर है श्री गुप्त जो है यह गुप्त वंश के संस्थापक थे। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन और देखिए इसमें कह रहा है कि तोलक्कपियम, तोलक्कपियम ग्रंथ संबंधित है किससे? तो देखिए यह संबंधित है, याद रखिएगा, व्याकरण से। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। नेक्स्ट देख लेंगे, यहाँ पे कह रहा है कि निम्न में से किसकी पांडुलिपि को यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है? तो देखिए यह शामिल किया गया है ऋग्वेद की पांडुलिपि को, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, यहाँ पे कह रहा है कि पुरातन अवशेषों के कालक्रम का निर्धारण किस पद्धति से होता है? तो सही आंसर है देखिए यह सी फोर्टीन से होता है। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि सम्राट अशोक महान जिसने 40 वर्षों तक भारत में राज्य किया की राजधानी का उस समय नाम क्या था? तो देखिए उनकी राजधानी का नाम था पाटलिपुत्र। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे, यहाँ पे कह रहा है कि प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किनके बीच स्थित था? सही आंसर है यह स्थित था सिंधु तथा झेलम के बीच में। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता संबंधित है। हड़प्पा सभ्यता संबंधित है, सही आंसर है कांस्य युग से। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है इसमें कि चीनी तीर्थ यात्री ह्वेन स्वांग ने भारत का भ्रमण किया। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर तीन हर्षवर्धन के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर तीन जो है सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर है फोर्टी एट फ्रेंड्स। और देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट में कह रहा है यहाँ पे कि कलहन द्वारा रचित राजतरंगिनी है। कलहन द्वारा रचित राजतरंगिनी है, सही हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर दो कश्मीर का इतिहास, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे देखिए इसमें कह रहा है कि सारनाथ स्तूप कहाँ स्थित है? सारनाथ स्तूप कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है वाराणसी में। ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है इस क्वेश्चन में कि प्राचीन भारत का सुप्रसिद्ध व्यक्ति पाणिनि था। प्राचीन भारत का सुप्रसिद्ध व्यक्ति पाणिनि क्या था? सही आंसर हो जाएगा। देखिए यह एक व्याकरण शास्त्री थे। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन चलिए देख लीजिए। यहाँ पे कह रहा है कह रहा है इसमें कि एक विशाल सार्वजनिक स्नानागार यानी कि ग्रेट बाथ सिंधु घाटी सभ्यता के कौन से स्थल से मिला है? तो देखिए फ्रेंड्स यह मिला है मोहनजोदड़ो से। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है कि सम्राट अशोक के पिता कौन थे? सम्राट अशोक के पिता सही है बिंदुसार जो है यह सम्राट अशोक के पिता थे। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है। अब देख लीजिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि हड़प्पा सभ्यता के औजार व हथियार अधिकतर बने होते थे। सही आंसर है ताम्र, टीन तथा कांस्य से। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा फिफ्टी फोर फ्रेंड्स। और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में वेदों का सही कालानुक्रमिक क्रम क्या है? तो देखिए इसका जो सही कालानुक्रमिक क्रम हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऋग, साम, यजुर और अथर्ववेद। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव दिया हुआ है। और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि उपनिषदों को वेदांत के रूप में भी जाना जाता है, उनकी संख्या कितनी है? सही आंसर है उनकी संख्या है एक सौ आठ। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे। देखिए अगला क्वेश्चन जो दिया फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित को मिलाइए, लिस्ट वन और लिस्ट टू को क्या करना है, मिलाना है फिफ्टी सिक्स में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसको आप लोग मिला लीजिएगा। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे question number fifty seven friends, question number यहाँ पे फिफ्टी सेवन हो जाएगा। और देखिए इसमें कह रहा है कि जैनियों के अनुसार जैन धर्म के संस्थापक कौन है? तो देखिए जैन धर्म के संस्थापक है ऋषभदेव। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जैन धर्म जो है देखिए फ्रेंड्स भारत का एक प्राचीन धर्म है और जैन धर्म का अर्थ है जीन द्वारा प्रवर्तित धर्म। ठीक है, और जैन ग्रंथों के अनुसार इस काल के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव द्वारा जैन धर्म का प्रादुर्भाव हुआ था। तो ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि प्राचीन भारत के प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंत समय में जैन धर्म ग्रहण किए थे वह कौन है? तो देखिए सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर तीन चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, ये अपने जीवन के अंतिम काल में क्या किया था? तो जैन धर्म अपना लिए थे। ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है इस क्वेश्चन में कि अशोक के शिलालेख लिखे गए हैं। अशोक के शिलालेख लिखे गए हैं। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर दो, एक, दो और तीन हो जाएगा, यानी कि ग्रीक में, खरोष्ठी में और अरमाइक में। ठीक है, तो देखिए ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स। देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि पंचतंत्र किसने लिखा है। ठीक है, पंचतंत्र यहाँ पे हो जाएगा, पंचतंत्र किसने लिखा है?
पंचतंत्र हो जाएगा यहाँ पे कि किसने लिखा है। देखिए राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर दो। देखिए यह विष्णु शर्मा के द्वारा जो है लिखा गया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन दिया हुआ है और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से कौन सा प्राचीनतम गुरुकुल है, कौन सा प्राचीनतम गुरुकुल है। तो देखिए यह हो जाएगा यहाँ पे तक्षशिला। तक्षशिला जो है यह प्राचीनतम गुरुकुल है। ऑप्शन नंबर चार जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला देख लीजिए। यहाँ पे कह रहा है इसमें बंगाल का प्राचीन नाम था, बंगाल का प्राचीन नाम क्या था, तो सही आंसर है गौर। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। अब चलिए अगला देख लीजिए। कह रहा है कि नागर, द्रविड़ और वेसर तीन प्रमुख हैं, तीन प्रमुख है, सही आंसर है भारतीय मंदिरों की वास्तुशैली, ठीक है। नागर, द्रविड़ और वेसर ये तीन प्रमुख क्या है, तो भारतीय मंदिरों की वास्तुशैली है। तो ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है कि शक संवत का प्रथम मास कौन सा है, शक संवत का प्रथम मास तो वह हो जाएगा चैत्र। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है इसमें कि नगर कोझिकोड कहलाता था, नगर कोझिकोड कहलाता था, सही हो जाएगा इसका कालीकट। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे कह रहा है कि चोल प्रशासन की मुख्य विशेषता क्या थी, चोल प्रशासन की मुख्य विशेषता, देखिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर दो ग्रामीण स्वायत्तता। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह नगर स्थित है, तो देखिए यह स्थित है, याद रखिएगा लोथल में, ठीक है, गुजरात के लोथल में। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स। देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि प्राचीन हिंदू विधि का लेखक किसको कहा जाता है, तो देखिए ये कहा जाता है मनु को। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा सिक्सटी नाइन फ्रेंड्स। और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि चीनी यात्री फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था, देखिए इसका सही आंसर है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय भी बोल सकते हैं, ठीक है, इनके काल में। तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे कह रहा है इसमें भगवान महावीर का जन्म कहाँ पे हुआ था, तो राइट आंसर है वैशाली में। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। यहाँ पे कह रहा है कि चाणक्य किस राजा का मुख्य सलाहकार था, सही आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य का। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि सम्राट अशोक के अधिकतर शिलालेख किस लिपि में लिखे गए हैं, अधिकतर शिलालेख, तो देखिए यह लिखा गया है ब्राह्मी लिपि में। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि नालंदा का प्राचीन विश्वविद्यालय किस वंश के दौरान बनाया गया था, तो यह बनाया गया था, याद रखिएगा, गुप्त वंश के दौरान। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए यह जो बनाया गया था फ्रेंड्स, यह बनाया गया था कुमार गुप्त के द्वारा, ठीक है, कुमार गुप्त के, कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा जो है यह बनाया गया था। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पे हुआ था, सही आंसर है लुम्बिनी में। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए इसमें कह रहा है कि इनमें से कौन मगध का शासक नहीं था, इनमें से कौन मगध का शासक नहीं था, तो कनिष्क जो है देखिए यह मगध का शासक नहीं था। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि दीदारगंज यक्षिणी किस काल की है? सही आंसर है यह मौर्य काल की है। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन हो जाएगा। और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि हड़प्पा किस देश में स्थित है? हड़प्पा किस देश में स्थित है? सही आंसर है देखिए यह पाकिस्तान में स्थित है। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता विश्व की प्राचीन नदी घाटी सभ्यताओं में से एक प्रमुख सभ्यता है और लोथल हड़प्पा इसके प्रमुख केंद्र थे। ठीक है, और हड़प्पा पाकिस्तान में स्थित है। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए इसमें कह रहा है कि सारनाथ में स्थित सिंह शीर्ष किस राजा से संबंधित है? तो देखिए यह संबंधित है अशोक से। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि किसने सांची स्तूप का निर्माण किया? सही आंसर हो जाएगा इसका अशोक ने। ठीक है, चलिए अगला देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है इस क्वेश्चन में कि मनुस्मृति किस विषय के साथ जुड़ा हुआ है? मनुस्मृति किस विषय के साथ जुड़ा हुआ है? तो देखिए यह जुड़ा हुआ है विधि के साथ। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि निम्न में से कौन सा एक बौद्ध धर्म का संप्रदाय नहीं है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए दिगंबर। दिगंबर जो है यह बौद्ध धर्म का एक संप्रदाय नहीं है। ऑप्शन नंबर दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, दिगंबर जो है यह जैन धर्म के दो संप्रदायों में से एक है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, यहाँ पे देखिए इसमें कह रहा है कि कौन आयुर्वेद के जनक के रूप में जाना जाता है? कौन आयुर्वेद के जनक के रूप में जाना जाता है? तो चरक जो है देखिए यह आयुर्वेद के जनक के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन है कि कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में अवस्थित गोमतेश्वर की मूर्ति एक प्रमुख जैन धर्म स्थल है और इस मूर्ति की ऊंचाई क्या है? इस मूर्ति की ऊंचाई क्या है? तो देखिए इसकी ऊंचाई है संतावन फीट। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि बुद्ध से संबंधित अवसरों से जुड़े प्रतीकों में स्तूप इसका प्रतीक है, यानी कि स्तूप जो है यह किसका प्रतीक है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा मृत्यु। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा सही। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और देखिए इसमें कह रहा है कि मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के कार्यकाल में कौन था? सही आंसर है राजदूत। ठीक है, मेगास्थनीज जो है चंद्रगुप्त मौर्य के कार्यकाल में क्या था? तो एक राजदूत था। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि सत्यमेव जयते यहाँ से लिया गया है, यानी कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो यह लिया गया है मुंडक उपनिषद से। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही। अगला देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है कौन अपने आयुर्वेद के ज्ञान के लिए प्रसिद्ध था? सही हो जाएगा इसका धनवंतरी। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा राइट। नेक्स्ट देख लीजिए, भारत से बौद्ध धर्म की शुरुआत कश्यप मतंगा ने किस वर्तमान क्षेत्र से की थी? तो यह की थी याद रखिएगा चीन से। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि आद्य इतिहास खाली जगह दिया हुआ और इतिहास के बीच की अवधि है जिसके लिए हमारे पास बहुत कम लिखित रिकॉर्ड है। सही हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर दो प्रागैतिहास। ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा आद्य इतिहास और प्रागैतिहास जो है इतिहास के बीच की अवधि है जिसके लिए हमारे पास बहुत कम लिखित रिकॉर्ड है। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे कह रहा है इसमें कि जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर महावीर की मृत्यु कहाँ पे हुई थी? महावीर की मृत्यु कहाँ पे हुई थी? तो देखिए इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार पावापुरी में। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें भगवान बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर तीन, लुम्बिनी कहाँ पे है? नेपाल में है। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिंबिसार किस राज किस वंश का राजा था? बिंबिसार किस वंश का राजा था? सही आंसर है देखिए यह हर्यक वंश के राजा थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि राजा भोज निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित थे? सही आंसर है देखिए यह परमार वंश से संबंधित। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि जातक पवित्र ग्रंथ है, जातक पवित्र ग्रंथ है। सही आंसर है इसका बौद्धों के, ठीक है, किसके है? बौद्धों के जो है यह एक पवित्र ग्रंथ है जातक। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि भगवान बुद्ध ने अपने पहले धर्मोपदेश कहाँ पे दिए थे? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर तीन सारनाथ में दिए थे अपना पहला धर्मोपदेश। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे कह रहा है इसमें कि सिद्धार्थ ने किस धर्म की स्थापना की? सिद्धार्थ ने किस धर्म की स्थापना की? देखिए सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर दो बौद्ध धर्म की, ठीक है। कौन से धर्म की? बौद्ध धर्म की। ऑप्शन नंबर दो जो है क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर देखिए 98 दिया हुआ फ्रेंड्स, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित विदेशी यात्रियों की भारत यात्रा को क्रमानुसार निर्दिष्ट करें। तो देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सबसे पहले कौन आया था? तो फाहियान, उसके बाद ह्वेनसांग और सबसे लास्ट में थॉमस रो। तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स। देखिए इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित विशेषज्ञों में से कौन महान गणितज्ञ तथा खगोल ज्ञानी था? तो वह हो जाएगा देखिए आर्यभट्ट। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इस क्वेश्चन में कि सिकंदर महान ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया था? सिकंदर महान ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया था? सही आंसर है 326 ईस्वी पूर्व। ऑप्शन नंबर तीन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। और चलिए अब हम लोग देखेंगे इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इसमें मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है? मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ, सही आंसर है देखिए मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का सेशन, और आज हम लोग देखें इस बुक का किरण पब्लिकेशन की तरफ से जो लॉन्च किया गया है, जिसमें कि टोटल 6300 प्लस MCQs इस बुक में दिया हुआ है सामान्य अध्ययन का। तो आज हम लोग देखें हैं इसका प्राचीन इतिहास, ठीक है, प्राचीन प्राचीन इतिहास जो टॉपिक दिया हुआ है इसका जो है टोटल 101 क्वेश्चन जो है हम लोग कवर किए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इसका पीडीएफ जो है हमारे Telegram channel Villagers concept को ज्वाइन कर लीजिए आप लोग, वहां से इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो द्वारा फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।